चतिसगड के मुख्यमंत्री विश्णु देश साय जी न्यूस एटिन इंडिया के डाइमंड सेट समय चतिसगड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है धन्यवाद तीन बार विधान सभा चार बार लोग सभा केंद्र में राज्यमंत्री स्टेट की अब आप मुख्यमंत्री प्रदेश अध्यक्ष भी आप रहे हैं और नहीं सहीबो अब की बार बदलेगो आपने इस बार ये नारा भी लगाया था तो क्या सोचकर आप आए कि क्या बदलें चाहेंगे चतिरगर राज का निर्माण हम लोगों ने किया जनजन के नेता स्रधे अटल विहारी बाचपेई जी जब परधान मंत्री बने देश की जनता की आशिरवाद से तो एक नौंबर 2000 को चतिरगर राज का निर्माण किया और ये सोचकर कि चतिरगर का सर्वांगिन विकास होगा चतिरगर राज के निर्माण के बाद सुर्वाती का तीन साल बहुमत के आधार पर कॉंग्रेस की सरकार बनी लेकिन जब पहला विद्धान सभा का चुनाव आया तो चतिरगर की जनता ने भारती जनता पार्टी को आशिरवाद दिया भारती जनता पार्टी को जनादिश दिया पहली बार हम लोग सरकार बनाए डॉक्टर रमन सिंग जी मुख्यमंत्री बने तो सर्द्यातल विहारी बाजपेई जी के सपनों को पूरा करने का काम डॉक्टर रमन सिंग जी ने प्रारम किया सबसे पहले तो बड़ी समस्या थी यहाँ पर गरीबी थी भुक्मरी थी लोग यहाँ पर भुक से मर भी जाते थे बच्चे उपवास होते थे लेकिन भारती जन्ता पार्टी की सरकार और तातकालीन मुखमन्ती डॉक्टर रमन सिंग जी स्थी पीडियेस की ब्युस्था यहाँ पर चालू किये जिसके कारण वो पुरे देश में चावर वाले बाबा के नाम से बिख्यात भी हुए और जिन गरीब लोगों को भुक्मरी के कारण को दो कुटकी महुआ खाना पड़ता था आजो भुक्मरी चतिस गड़ में है नई और पंद्रव वर्सों में भारती जनता पाटी की सरकार में चतिस गड़ का चहुमोखी विकास हुआ और चतिस गड़ में का सकता हूं कि जो भी विकास हुआ हर छेतर में सड़ग, विजली, पानी, चिकित्सा, आज सिक्षन के छेतर में जितनी संसाई आई हैं ये सब हम लोग के पंद्रवस के कारकाल में आए हैं और अभी 2023 के चुनाव में फिर से यहां की जनता चौथी बार भारती जनता पाटी को सिर्वात देकर सरकार में बैठाई है, तो सबसे बड़ा चैलेंज तो हम लोग के पास था कि सरकार के परती जो एक जनता का अब विश्वास था, उस विश्वास को हासिल करना और हम समझते हैं कि इन साथ महिना के कारकाल में वो विश्वास हम लोगों ने हासिल किया है और मोदी की गारंटी जिस पर हम लोगों को यहां का जनादिस मिला है, सरकार में बैठे हैं साथ महिने में ही मोदी की गारंटी का बहुत सारा काम, परधानमंती आवास हमारे किशानों का धान 21 कुइंटल परती एकड़ खरीदना 31 सो रुपया प्रती कुइंटल धान का कीमत देना, सत्तर लाग से ज्यादा माता बहनों को महतारी बंदन योजना में प्रती महना 1000 उनके खाते में भेजना, रामलला दर्सन योजना का सुभारम करना, प्रती जैसे गोटाले को, स्विवियाई को सोपना इस सब काम मात्रे 6-7 महने के कारकाल में हमारी सरकार ने किया है, और एक सरकार के प्रती चतिगड की जनता का बिश्वास लोटा है, बिश्वास बढ़ा है विश्व देव जी आपकी बड़ी विश्व टुप लबदी है, 36 कड़किया पहले आधी वासी मुखे मंत्री हैं आधी बहुत समय पहले से, जो ओरिजिनल जो यहां के वासी है, आधी वासी, आपकी लेके दौड बड़ी लंबी रही है, पिछले 50 साल से आपकी दौड और कश्मकश आपकी जारी है, आप दस साल के थे, आपके पिताजी गुजर गए, आपके दो चोटे भाई थे, आपको उनकी भी देखरे करनी थी, चौती कक्शा में आप पढ़ते थे, उसके बाद 35 साल का आपका राजनीतिक जीवन राफ, कई उतार चड़ाव आपने देखे और लेकिन अब जब आप आदिवासियों को देखते हैं यहाँ पर, 34 परसेंट आपकी राजय की अबादी जो है वो आदिवासिय हैं, लगबग आप 60 साल के हो रहे हैं, आप कैसे देखते हैं कि क्या तरकी आपने पिछले कई सालों में देखी, आपको लगता है कि वो धीर सर से पिता जी का साया उठ गया था, और चुकि परिवार में मैं सबसे बड़ा भाई था, मेरे पिछे तीन और भाई थे, माता जी थी, तो हम तो यही सोचते थे, कि हम खेती बाड़ी करेंगे, भाईयों को पढ़ाएंगे, लिखाएंगे, उनको नोकरी दिलाएंगे, और माता जी का भी सेवा करेंगे, और भाईयों को भी सक्षम बनाएंगे, और पढ़ाई पूरी करके, हमने भारती जनता पार्टी जोईन की, और भारती जनता पार्टी ने जो भी दाय तो दिया, उसको पूरी इमान्दारी और निष्ठा के साथ करते गया, और हम कभी सोचे नहीं थे हम तो मुख्यमंत्री की बात आप कहते हैं हम सरपंज भी बनने किस नहीं सोचे थे कि हम कभी जीवन में सरपंज भी बनेंगे लेकिन ये जनता का सिर्वाद और भारती जनता पार्टी के सीर्शनेताओं का विश्वास कि हमने जो निष्ठा पूर्वक पार्टी के लेकाम किया उस पर विश्वास करके पार्टी हमको आगे बढ़ाते गई हम एक पंच से अपनी राजनीति के आत्रा सुरू किये पांस साल पंच रहने के बाद सरपंज बने और निर्विरोद सरपंज थे छे महना हुआ था और विधान सभा का चुनाव आ गया भारती जनत पार्टी विधायक का परत्यासी बनाया और अच्छे से पहला ही चुनाओ हम जीते विधायक का जनता ने हमें जिताया उसके बाद लगातार आगे बढ़ते गए कभी पीछे मूड के देखे नहीं और जनता के आसिर्वास से और हमारे सीर्ष नेताओं के विस्वास से तीन बार विधायक, चार बार सांसद, तीन बार प्रदेश सद्धस का दाइत्व और मोदी जी जब 2014 से लेकर 2011 तक प्रधानमंत्री बने तो उनके सासन के प्रथम कारकाल में राजमंत्री के रूप में मुझे काम करने का आउसर मिला और जब 2023 का विधानसभा चुनाओ आया तो भाती जनता पार्टी फिर कुनकूरी विधानसभास से हमको अपना प्रत्यासी बनाया चुनाओ जीते और आज हमारा सोभाग है हमारे पार्टी के सिर्षस्त लोगों का विश्वास है और जनता का सिर्वाद है कि आज मुख मंत्री के दाइतों पर है अगर इस वक्त हम अर्थविवस्ता देखें तो लगबाग पांच लाग करोड के करीब है अब आपने ये एक अपने लिए चुनाओती ले ली है कि अगले चार साल में हमने इसको दस लाग करोड पे ले जाना है इसको इस अर्थविवस्ता को अब जब आप उसको देखते है कि 36 गड़ एक पिछड़ा हुआ राज था और आज 36 गड़ को 24 साल हो गए और इसमें ज्यादा समय तक भारती जनता पार्टी की सरकार रही है तो आज 36 गड़ का जो भी विकास हुआ है ये भारती जनता पार्टी की सरकार में हुआ है जिसका जिकर मैं कर चुका हूं यह यहां पर भुक मरी होती थी, यहां पर रोड नहीं होते थे, पीने की पानी की समस्या थी, लेकिन आज पिछले पंदर वर्सों में जो भी यहां विकास हुआ है, सडग, विजली, पानी, इस सब हमारी सरकार ने किया है, और भारत सरकार में भी जब जब भारती जनता पार्ट सरकार में रही है, सरदेहटल वियारी बाचपी जी परधानमंत्री रहे, अभी दस वर्सों से स्री नरेंद मोदी जी परधानमंत्री हैं, तो उनकी अनेक कल्यानकार योजनाओं के माध्यम से 36 गड़ का विकास हुआ है, आज अगर घर-घर में बिजली पहुँची है, तो जीवन मिसन और सहरी छेत्रों में अमरित मिसन इसका योगदान है, आज अगर हमारी माता और बहनों को धुआ से मुक्ति दिलाने के लिए परधानमंत्री उजलाए उजना में गैस का सिलिनर देने का काम इस देश में किसे ने किया है, तो यह भी भारती जनता पार्टी की स दोस्ताय भी हमारी सरकार ने किया है, एक गरीब का बेटा प्रधानमंत्री सिरी नरिंद मोदी जी ने समझा, और आज इस देश के गरीब परिवार के लिए सोचाले का निर्मान हुआ, कई प्रदेश में इस सोचाले को विजद घर के नाम से भी जानते हैं, तो इस तरह से गरीबों के लिए काम किया, और मुझे अच्छी तरह से याद है, जब 2014 में पर्धानमंत्री के रूप में पहले दिन पर्लामेंट में परवेश किये, तो सबसे पहले तो पर्लामेंट को जुग कर उन्होंने पणाम किया, और पहले ही अपने उद्वोधन में उन्होंने कह था कि मेरी सरकार गरीबों के लिए समर्पित सरकार रहे गी, और उनका पहला पांस साल गरीबों के लिए ही समर्पित रहा, गरीबों के लिए सोचाले का निर्मान, गरीबों के लिए जंधन खाता, गरीबों के लिए गैस का सिलिंडर देने का काम, इस सारा काम गरीबों से जोड़ा हुआ उन्होंने पहले 5 साल में किया हम इस वक्त साहें साहें रफ्तार के साथ हो रहे हैं देखिए 2018 के बिधान सभाचुनाओं में छत्रीगड की जनता इनके लोकलुहावन घोसना पत्र में विश्वास करके बहुत बड़ा जनादेश कांग्रेस पार्टी को दिया था एक तरफा जनादेश मिला था 15 साल में हमा कांग्रेस जनादेश को संभालनी पाई जो विश्वास चत्रीगड की जनता ने किया था उस विश्वास को कायम रखनी पाई लगातार जनता को धोखा देने का काम कांग्रेस पार्टी की सरकार ने किया 36 वादे थे 36 वादे में एक भिवादा उनका पांस साल में पूरा नहीं हुआ और मैं अनेको बार उनको चैलेंज किया प्रदेश अध्यक्ष के नाते कि भुपेश बगहल जी बताएं अगर 36 में एक भिवादा अगर सत्पति सत्पुरा किये हो तो हम राजनिती छोड़ द लेकिन उनकी कभी हिम्मत नहीं हुई कहें कि उन्होंने 36 में से एक भिवादा पांस साल में पूरा नहीं किया था और इसका खामयाजा उनको अगले 2023 के विधान सभा के चुनाओं में भोगतना पड़ा विश्वास तो खोई ही खोए लेकिन पूरे 36 गड़ को करप्सन में जंगल घोटाला हुआ, आज कितने इनके लोग घोटालों में उनके उपरे फायार हुआ है और लंबे समय से जेल की सलाखों के अंधर में इनके लोग, इनके नेता, इनके उस समय के अधिकारी जो इनको सहिए कि आज डेर डेर साल एक एक साल से जेल के अंदर में है उनको जमानत नहीं मिल रहा है तो इस सब इनके भटाचार का यह परिणाम है और आज भी लगातार जात चल रही है तो महिला सशक्तिकरण पे आप ने क्या-क्या सोचा था कि आप करेंगे और वहां पर क्या-क्या लग रहा आपको की और आप करना चाहेंगे वहां पर महिलाओं को भारती जनता पाटी में काफी समान मिला है मैं कहना चाहूंगा कि जब वो यहाँ पर भरती जन्तापाटी की सरकार थी डॉक्टर रमन सिंह मुख मंत्री तो पंचायत में 50% आरक्षन देने का काम भरती जन्तापाटी की सरकार डॉक्टर रमन सिंह त Толькоामिन मुख मंत्री ने किया अगर विधान सभा और लोक सभा में 33% आरक्षन देने की बात हुई है ये संसद में बिल भी पास हो गया है तो ये भी भारती जनता पाटी के सरकार ने किया है आज वे हिल्स वेवल ग्रूप के माध्धम से महलाओं को आगे लाने का काम ये भी हमारी सरकार ने किया है अज उनको आर्थेक रूप से ससक्त करने के लिए उनको कई योजनाओं के माध्धम से रोजगार से जोड़ने का काम हमारी सरकार ने किया है और महतारी बंदन योजना में सतर लाग से ज्यादा विवाहित माताव बहनों को हम लोग प्रती मेहना एक हजार रुपया उनके खाते में दे रहे हैं पांच मेहना दे चुके हैं कल फिर अगला किस छट्वा किस जाने वाला है और आज धिकान से लोग यहां गरीब हैं गाउं में रहते हैं और उनके लिए मैं समझता हूँ कि एक हजार रुपया का आर्थिक सहुख परती मेहना यह बहुत बड़ी बात है आर्थिक ससक्तिकरन इसमें महलाओं का बहुत हो रहा है विशुदेव जी कई दिफा जब आप किसी एक राजे में रह रहे होते हैं तो आपको लगता कि यहां पर कई कमी हैं क्योंकि आपको शायद दूसरे राजियों का पता नहीं होता पावर सर्पलस स्टेट है यह कई स्टेट में इंडिया में बिजली की बहुत कमी है और बिजली को लेके हमेशा ही वहां पर कोई ना कोई दिक्कत महां बनी रहती है 24 गेंटे का सप्लाई कई जगाँ पर 36 गड़ में मिलता है आप बिजली का जो नेटवर्क है और उसको आप फैला रहे है लेकिन क्योंकि बिजली यहां पर हमेशा मिलती रही सस्ती मिलती रही अभी आपने थोड़ी सी कोशिश की कि आठ प्रतिशत उसका दर बढ़ाया जाए तो 200 स्टील की जो आपकी फैक्टरीज हैं उन्होंने कह दिये कि हम काम नहीं करेंगे आपकी आपने हमारा बिजली का रेट बढ़ा दिया अब हम कोई इसमें कोई मुनाफ़ा नहीं होने वाला तो उन्होंने अभी प्रोटेस्ट किया आपके इस ओर को लेके कि इस डिसीशन को लेके कि हमने बिजली के दर बढ़ाने है बिजली यहाँ पर बहुत मिलती है बिजली की हमेशा यहाँ पर सप्लाई रहती है थोड़ा सा रेट बढ़ाया गया तो इसको आप कैसे देखते हैं कि जब आप पांच लाग करोड से दस लाग करोड की तरफ जा रहे हैं उसके लिए जब आप अपने रेट्स बढ़ाने की कोशिश करेंगे इस तरीके की जो आपको मुश्किले आएंगी इनको आप कैसे दो 36 गड़ में बिजली को अच्छी इस सित्य में पहुचाने का काम भी 15 वर्सों के अपने सरकार में डॉक्तर रमन सिंगी ने किया सरपलस बिजली उसी समय यहां पर हुआ और 24 घंटे उस समय बिजली देते थे किसानों को 3 HP में 6000 उनिट साल का और 5 HP में 7500 उनिट साल का उनको फ्री किसानों को दे रहे हैं जो आज भी जारी है वो भी दे रहे हैं और जो BPL परिवार के हैं उनको 30 उनिट विजली महने का फ्री दे रहे हैं ये सब चली रहा है, लेकिन आप वो भी पता है कि सब चीज महंगी हो रही है, लेकिन पिछले पांच वर्सों में विजली का किमत यहां पर बढ़ा ही नहीं, और इस कारण से विभाग के उपर काफी कर्ज बढ़ गया है, इसलिए हम लोगों ने नॉमिनल बढ़ाया है, घरो के विजली में मात्र 20 पैसा परती उनिट बढ़ाया है, और उद्योग में भी मात्र 25 पैसा परती उनिट बढ़ाया है, वो टेरी फार लोड सेटिंग उगरा है, वो सब मिला के थोड़ा ज्यादा है, लेकिन फिर भी इस साल 743 करोड का हम लोग लाब जिनकी आप चर्चा क है, जो इस पंज एरन के उद्योग पती है, उनको 747 करोड उप चाही साल भी देने का काम हम लोग कर रहे हैं, उनको फैदा पहुंचाने का काम कर रहे हैं, निया राइपूर 36 गड का एक सिंबल बनेगा कि 36 गड आगे बढ़ रहा है, कुछ किलोमेटर यहां से और आगे हम चलें अगर बस्तर के जंगलों के अंदर, घने जंगलों के अंदर, जहां पर नकसलवाद अभी भी चल रहा है, आपका उपरेशन क्लीन स्वीप बहाँ पर काम कर रहा है, कि किस तरीके से हम नकसलवाद भी 36 गड से धिरे-धिरे खतम करें और फिलाल उसको कम करने की पूर साल सरकार थी, तब भी नकसलवात के साथ तातकालीन सरकार मजबूती के साथ लड़ाई लड़ी – और जब आये थे बैठक लिये थे और उन्हें के टार्गेट दिया था कि तीन साल में यहां से नक्सलवात को समाप करना है और उस अनुरूप हम लोग काम भी सुरू कर दिये हैं डबल एंजिन की सरकार का भी हम लोग को लाब मिल रहा है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि साथ महिन में ही डेड़ सो के करीब नक्सली मारे गए है हम लोग सिर्फ दोनों रास्ता नक्सलियों के सामने में रखे हैं अगर आप गोली वारू की बात करोगे तो सरकार गोली वारी से उसका जबाब देगी उसके लिए सरकार सच्छम है लेकिन आप अगर विकास की मुखधारा से जुड़ना चाहोगे आत्म समर्पन करोगे तब ही आपके साथ नयाय होगा और आज डेड़ सो नक्सली मारे गए हैं और हजार से ज्यादा नक्सली गिरवतार और आत्म समर्पन भी किये हैं और जो भी आत्म समर्पन कर रहे हैं उनके साथ सरकार नयाय कर रही है और हम में उनके साथ पुनर्वास की नीती हो या जो भी उनको लाब पहुंचाने का हो अच्छा से अच्छा क्या हो सकता है उसका अध्यान हम सब लोग कर रहे हैं और मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे जो ग्रीम मंत्री है इस प्रदेश के विजय सर्मा जी आज इन इन्हीं बातों को लेकर आसाम गए हुए हैं हम लोगों ने सुना है कि उहां कि पुनर्वास नीती बहुत अच्छी है तो उसके अध्यान के लिए हमारे ग्रीम मंत्री जी गए हुए है और जो भी नक्सली विकास की मुगधारा से जूड़ना चाहेंगे उनके साथ सरकार बह लड़ रही है और मुझे यह संदूहिं नहीं है कि अब धीरे-धीरे सिकूटे जा रहा है लोगोर फे कि अ तरह से सरकार के जो योधना है उसको पहुचाने का काम हम लोग कर रहे और में आपके माध्यम से ये भी बताना चाहूँगा कि हम लोग एक नियद निलानार योजना शुरू किये हैं ये नियद निलानार गोड़ी भासा में है इसका हिंदी अनुवाद है आपका अच्छा गाउं तो ऐसे 23 केंप के अंतरगत इनका नबे गाउं सामील है और इनका नबे गाउं में पिछले 7 महने में सरकार के करीब 17 विभाग उसमें इन्भाल्व है और करीब 52 या 58 व्यक्ति मुलक योजना और करीब 18 सारुजनिक योजना इसको प्रात्मिक्ता के साथ वहां पहुँचाने का काम हमारी सरकार कर रही है वहां कोई जाते नहीं थे वहां रस्ता नहीं था तो रस्ता बनवाने का काम कर रहे हैं सड़क बन रहा है वहां बिजली पहुचा रहे हैं वहां रासन कार नहीं होता था रासन कार बना रहे हैं वहां पर मोबाइल वेंस से वहां पर रासन कर रहे हैं इस तरह से हमारी सरकार बिल्कुल प्रात्मिक्ता के साथ ऐसे जो पांच जिली अभी बचे हैं इसमें सुक्मा बीजापूर दंतेवाडा नारायनपूर और कांकेर का कुछ हिसा है जो नियद निलानार योजना के अंतरगत आते हैं से सभी गाउं में विकास को हमा चाहते हैं लेकिन पहले उन तक कोई पहुंचता नहीं था और हमारी सरकार उन तक पहुंच बना रही है और सारी सरकार के उधनाओं को वहां पहुंचा भी रही है और मुझे पूरा विश्वास है ऐसे छेत्रों की जनता से उनका भरपूर हम लों को साथ ही मिल रहा है और वो नकसलवाद को खाड ठेकने में उनका भी आसिरवाद हम लोगों को मिलने वाला है तो यह ओर्गनाइस्ट क्राइम बन सकता है तो क्या आप यह समयते हैं कि जो नकसलवाद 36 गड़ में पिछले लगबग चार दशक से है वो अब अपनी आइडियोलोजी सोच को छोड़के ओर्गनाइस्ट क्राइम की तरह बढ़ गया या अभी सोच है उसमें यह दोनों नहीं लेभी ओसुलने का एक माध्यम बना लिये हैं तो आप इसको और्गनाइस्ट क्राइम समयते हैं कि यह ओर्गनाइस्ट क्राइम जी-जी बिलकुल बिलकुल और इसका लाब हम लोग को मिल रहा है जनता इन से दूर जा रही है क्योंकि वास्विकता आज जनता पचान चुकी है, यह लोग जनता के हिते सी नहीं है, नक्सलवात के आड़ में मजा मोज आइस करने का एक माध्यम बना रखे हैं, जनता समझ चुकी है. एक बार आपने एक जगा पर कहा था कि अगर आप आदी वासी नाम को देखें तो उसमें हर जगा पर राम बहुत ज़्यादा इस्तिमाल किया जाता है, और इस वक्त उसको लेकर भी आपकी तरफ से काम भी चल रहा है, यहां पर राम पत का भी निर्मान हो रहा है, वहां पर भी क्या कारे चल रहा है और क्या क्या हो सकता है वहां पर, अगर हम उसको देखें कि उसमें क्या कुछ हो चुका है और आगे क्या होगा, देखिए एक तो हम लोग सोभाग साली है, 36 गड़ वासी के माता को सल्या की नगरी है, भगवान राम का इन अनिहाल है, और 14 वरसों क अपने बनवास काल काधिकान समय भगवान राम ने 36 गड़ के अंदर में बिताया है, और यहांने को उनसे जुड़े हुए उनके पद्चिन है, यहां सिवरी नारायन में सिवरी धाम है, जहां पर माता सबरी के वो जूठे बेर खाये थे, और हम लोग यहां पर राम लला दर्सन योजना के भी सुरुवात किये हैं, और हर सब्ता यहां से एक ट्रेन राम भक्तों का अयोध्या जा रहा है, बसे से भी जा रही है, सरगुजा जिसे छेत्र में जहां पर अयोध्या से दोरी कम है, वहां से बसों के माध्यम से भी रा द्धुल्ण लगवान राम का Calvin mm प्रूर्ण जीने जी स्कटिपीट को सकतिपीट सरकीट भर को एह काण पर करने वाले Lon आपके रोगर गडगं रोगर पत है उसका भी विकास करने वाले हैं तो इस तरह से हम लोग कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे चुंकि छत्यगड भगवान राम का ननिहाल है एक बार जाते जाते आपसे ये जरूर पूछना चाहेंगे कि जो दो हजार सिंतालिस का जो आपका एक विजन है चत्यगड के लिए और उस विजन को जब आप देखते हैं तो आप उस विजन के नजरिये से हमें क्या दिखा सकते हैं कि हम आने वाला क्या चत्यगड कि श्री नरेंद मोदीज इस देश के प्रधान मंत्री है जो 140 करोड भारतवासियों को अपना परिवार मानते हैं और राद दिन उनके लिए वो जीते हैं और पिछले 10 वर्सों में हमारा जो देश आर्थिक छेत्र में 11 अस्थान पर खड़ा था उसको अपने अथक परिश्र बार प्रधान मंत्री बने हैं तो पूरे 200 का तीसरा सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का उनका संकल्प है और 2047 तक इस देश को विक्सित भारत के रूप में खड़ा करने का उनका संकल्प है तो हम लोग 36 गड़वासी भी संकल्पित हैं उनको योगदान देने के जो आज हमारी प्रदेश का GSDP पांच लाग करोड का है उसको आने वाले पांच वरसों में जसिसका डबल दस लाग करोड करने वाले हैं और एक विक्सित 36 गड़ का एक विजन डाकुमेंट हम लोग बना रहे हैं और लगातार इस पर काम जारी है लगातार बैटके हो रही हैं किसानों के साथ युगाओं के साथ व्यापारियों के साथ हमारे और भी जितने भी बुद्धी जीवी वर्ग हैं महलाओं के साथ सब के साथ बैठक लगातार कर रहे हैं और उनका हम लोग सला मसूडा कर रहे हैं उनके विचार जान रहे हैं और एक विक्सित 36 गड़ का प्रदेश का इस्तापना दिवस होगा उस दिन हम लोग इस विजन डाकुमेंट को इस प्रदेश की जनता को समर्पित करेंगे विश्णतिर साय जी डायमंड स्टेट समेट में हमारे साथ जुडने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद न्यूजेटिन इंडिया पे आपसे जल्द फिर मुलाकात करेंगे न्यूजेटिन परिवार को हमारे तरफ से भी बहुत धन्यवाद ये डायमंड स्टेट समिट करने के लिए जिसके मादम से आज आप सब लोगों के समक्स हमें उपस्तित होने का उसर मिला बहुत-बहुत-